कि तो हैलो काड़ स्वागा तापके फिर सामारे एक ने वीडियो में तौ आज हम पासने वाले हैं कि ट्रैक तो आज हमारा पर इलेटर निसका तो चैनल लो को सबस्क्राइब किजिए गान रही एपकल शब्सक्राइब कीजिए दिजुए अच्छि लिगें विडियो को लाइक किजिए और कमेंट कीजिए तो चलिए अब हम पढ़ने क्रेडिक करेंद पे काम करता है त्रायक कि और ड्रायक को क्या क्या जाता है Facebook स्विचिंग द्वाइव यह सोथ है kij तो छले दगते हैं तो ट्र excel गर्ट जआ के बितने लोगा ट्रायक यह पाओर कंपोनेन्ट है है रायक का पूरा नाम तलड युश्ण फर transitioning क double होता है जिसमें तीन का मैंट मैंनल थो और गेट निट होता है जब कि की की दायक में आ का उपयोग किया जाता है और तिसरी लीड का उपयोग उपकर्म को जो डिवाइजर से चालू करने मतलब ट्रिग्रिंग करने के लिए उपयोग किया जाता है इसके बाद इसमें दो SCR विपीट कर्म में लगा करके बनाया जाता है तो आपको मालूम है कि 2HCR को मिला करके हम डायक मना जाते हैं लेकिन उसमें आपको जो गेट था उसे गेट को से हम त्रीगर उसे नहीं करना पता था उसमें में इन्पुट दीजे और में इन्पुट ले लिजे लेकिन ट्राइक में ऐसा नहीं है ट्राइक में आपको गेट में ट्रीगर बोल्टेज देना परता है जिसे आपका ट्राइक जो डिवाज है अन हो सके और जो ट्राइक है 2SCR को म करता है इसके बाद ट्रायक डिसी पर काम नहीं करेगा जो ट्रायक होता आपका डिसी पर काम नहीं किया करता है इसलिए ट्रायक का उप्योग हम सिर्फ एसी में ही कर सकते हैं इसके बाद है ट्रायक स्टार्ट होने पर कंट्रोल नहीं किया जा सकता है अगर आप में ट्रायक क करने की जो नहीं है बलकि वह खुद बखुद switching कि स्वीचिंग डिवाज की तरह काम करेगा और उसे बार बार आपको ट्रीकर करने के आवसत्ता नहीं पड़ेगी इसके बादे ट्रायक का जो स्वीचिंग फ्रीकोंसी होता है जो ट्रायक है इसका जो स्वीचंग फ्रिक्वेंसी होता है जो इंपुट में फ्रिक्वेंसी डेते हैं वह बहुत कम होता है और उसी फ्रिक्वेंसी को क्या करता है हमको एंप्लिफाय करके हमको बढ़ा करके आउट्पट में देता है तो जो आपका ट्रायक होता है यह क्या होता है दो से आर को बैक टू बैक इसलिए इसे उतना ही ट्रीगर बोलते दिया जाता है जितनी की हमके हमें आवस्थता होता है इसमें आपका तीन ट्रेमिनल होता है ट्रेमिनल नमाल ट्रेमिनल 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 ट् 3 pn J en adolescents बनाएगा, ट्रायक में 4 layers और 3 pn Junction बनता है ट्रायक को हम बनाते है हम сетр का यूज करके back to back convert करके और यह आपका ट्रायक का pn pn मतलब pnpn करेंगे मतलब इसमें, 2 Diode को मिला करके हम pn m pn मनाते हैं, एक N p, nepm बनाते हैं कहना है कीane का मतलब है की SCR इस इस्यमंद को मिलाकर के हम बनाते हैं और इसमें आपका देंद कि BP पिट्रांजस्ट्र एक FM ट्रांजिस्टर का यूज करके इसे हम udah来 sr Biz इसे अपने से घ्मीक बनाते हैं और यह आपका शिंबॉल है यह आपका डायग्राम है यह देख लीज attitudes भूक डायग्राम है तो चलिए अब हम डायोड ट्राइक है ज़ौपका ड्रहिक है ट्रहिक क्या क्याता है यहहाँ दूसरे से अलग होता है जो ट्राइक हूए यूद दूसरे Scr से अलग है क्यूंकि दूनों सोभ्फा क्यों है डायक और ट्रायक से अलग क्यों है क्योंकि यह दोनों दिशा में काडिय कर सकता है जबकि SCR आपका सिर्फ एक ही डायरेक्शन यानि बाई डायरेक्शनल में काम करता था अब तुम यूणी डायक्षिनल था अई आपका बिदेरेक्षिनल है डोनोग डायक्षिनल में ङॉर्टे से काम करएगा यह उससे मतलब नहीं है यह दोनों वाई डारेक्शनल में काम करता है इसका उपयोग एसी सिस्टम के लिए स्वीच की तरह किया जाता है जो आपका एसी सिस्टम होता है उसमें स्वीच की तरह ट्रायक का यूज किया जाता है किसके तरह स्वीच की तरह जो आपका ट्रायक है यहाँ AC system की में switch की तरह कार्य करता है, जो track है, एक switch की भाणती कार्य करता है, track को जब हम एक वार ON कर जेते हैं, trigger voltage दे देते हैं, इसके बाद इसे control नहीं कर सकते हैं, क्योंकि एक वार ON होने को बाद इसे off करना बहुती, नमुम्किन होता है, लेकिन फिर भी हम इसे voltage, trigger voltage के माध्य हम से control कर सकते हैं इसका उपयोग तो जो आप track है उसका उपयोग देखते हैं तो track उपयोग AC power controller या heater में करता है आपको पता है जब कोई भी AC device है कोई भी AC equipment है overheat होने लगता है तो उसमें supply कर जाती है जैसे आपका प्रेस हो गया, heater हो गया, जो आपका घीजर हो गया इससे में क्या होता है, जब extra heat हो जाता है तो उसमें आपका supply कर जाता है तो उबहाँ AC power controller की रूप में उसे कार्य करता है इसका पाद SCR में triggering device की भाटिक उपयोग गया जाता जो आपका ये जो है न ट्रायक, SCR आपका DC पर काम करता है लेकिं ट्रायक किस पर काम करता है, AC पर काम करता है तो ट्रायक AC पर काम करता है, तो ट्रायक का उपयोग हम क्या करते है SCR को trigger करने के लिए हम उपयोग करते है trigger voltage देने के लिए हम किसका उप्यों करते हैं आपको triac का किस में देंगे trigger voltage CR में देंगे और diac में देंगे CR, diac, FET इन सब को trigger करने के लिए हम triac का उप्यों करते हैं इसके बाद इसका ज़्यादा रुप्यों किया जाता है lighting control में इसे use किया जाता है प्रड़ीप की अगट कीन जाता है क् 9 ती मोटर बाशे होटी मों, तुसम में इसको यूज क्या जाता है, अपीलेक्टनिकश फींचर्थ स्वीच plais फश्वाइ करना उसमीं ट्रायइक अप्योग क्या जाता है, बोल्टेज को ट्रिगर करने के लिए ट्रायक उप्यों किया जाता है जो कि ट्रायक बाइडरेक्शनल डिवाइज है यह डोनों दिसा में काम करता है ओके तो यह रहा आपका ट्रायक का यूज ठीक्छा तो नेक्स्ट आपका जो पावर कंपोनेंट है वो है आपका आईजी बीती जो आईजी बीती होता है इंसुलेटेड गेट बैपोलर ट्रांजिस्टर यह आपका एक मॉस्फेट में ही जब हम मॉस्फेट के एक भाग में जो आपका एक बोडी अटेच कर देते है तो उसे ही ह लाटे हैं और जो मोशफच होता है मेटल उक्साइट सेमिकंडक्टर फ्लिप ट्रांजिस्टर उसी में एक बोडी को टेस किया जाता है एक आपका होता इन्सुलेटर गेट बाइपोलर ट्रांजिस्टर यह इसमें एंटाइप पी टाइप डोनों चार्ज केरियर की समानता समान होती है क्योंकि यह बाइपोलर है ओके तो नेक्स्ट आपका आईजी बीटी आईजी बीटी एक पावर इलेक्ट्रोनिक्स डिवाइज है क्या है गेट बाइपोलर ट्रांजिस्टर होता है यह एक हाई स्वीच इवाइज हां जबका आईजी बीटी होता है मॉस्फेट से भी रहा होता है और यह हाई स्वोच इडिवाइज होती और कि इसके तीन थर्मिनल होते है मैंका collector गेट और एमड़ाय इंसुलेटेर होते हैं जो गेट टर्मिनल होता है उससे insulated किया जाता है और जौ आई जबीती होता है यहाँ bjt यानि बाइपोलर टांजिक्ट्टर और मॉस्फेट के कम्बीनेशन से बनाया जाता आई जी बीटी को आपका बाइपोलर जग्सन ट्रांजिस्टर और मॉस्फेट के कम्बिनेशन से बनाया जाता है और इसका उप्योग हम हाई प्रफार्स स्विचिंग डिवाज की रूप में करते हैं आईजी बीटी एक बाइपोलर जंग्शन ट्रांजिस्टर है या आपका इसमें जो चार्ज केरियर होते हैं बहोल्स आविलेक्रोन दोनों की समानता एक बरावर होती है और इसलिए इसे हम बाइपोलर जंग्शन ट्रांजिस्टर भी कहते हैं इसमें टीन टर्मिनल गेट, बेस, गेट, गेट होता है, एक कलेक्टर होता है और एक मीटर होता है और जो gate, collector और emitter होता है इसमें और BJT और collector इसमें collector और emitter और mosfet gate terminal को आपस में मिला कर आईज भी तुणा जाता है कहना का मतलब है BJT का जो collector होता है और emitter और mosfet का gate BJT का terminal collector और emitter को ले करके और mosfet का gate terminal को ले करके इन सभी को मिला करके nigbt बनाया जाता है किया बना जाता है इसमें बनाया जाता है इंस्लिटेशंड़ gate by polar transistor, ingbt का impedance बहुत ही high होता है, और पीटी को आपको बीजेती के कलेक्टर एमिटर और मॉसफेट के गेट टर्मिनल को मिला करके बनाते हैं किस है आईजी बीटी आपका एक फास्ट स्विचिंग डिवाइज है इसमें तीन टर्मिनल गेट कलेक्टर और एमिटर होते हैं गेट टर्मिनल इंसुलेटेड होता है क्यों जब मॉसफेट में ही एक बोडी अटेच कर देते हैं एक बोडी अटेच कर देते हैं तो हां क्या हो जाता है इंसुलेटेड की तरह काम करने लगता इसलिए आईजी बीटी का भी फूल फॉर्म इंसुलेटेड गेट इंसुलेट और gate collector और emitter होता है, gate से हम इसे trigger करते है, emitter से input लेता है आप collector से output लेते हैं, output terminal हो गया, input terminal हो गया, gate से आप इसे trigger करेंगे, मतलब IGBT को on करेंगे, अच्छे, और जो mosfet होता है इसका आपका gate terminal लेके और BJT का collector और emitter लेकर के collector और emitter लेकर हम IGBT का निर्मान करते हैं तो I hope आपको यहां का समझ आ गया तो चलिए next डेखते हैं उससे पहले यहां पर आपको एक जो contraction diagram है IGBT का OBT आ गया है तो यहां देख सकते हैं एक metal यानि metal का body silicon oxide का भी यहां पर जो पतली चाद होती है उससे लगाया गया है और इसमें आपका NPN, NPN मतलब NPN परकार के NPN type के semiconductor का उसकिया गया है और इसमें gate voltage देगा emitter से input देगा और collector से output ले लेगा मेडल बोरी है एक injection layer होता है IGBT में layer तो बनेगा न इसमें आपका layer बनता है इसके बाद आपका application of insulated gate bipolar transistor IGBT के अनुपरयोग तो IGBT का जो use है कहा कहा होता है IGBT का व्यापक रूप से मध्य सक्टी अनुपरयोग medium power बाले जहाँ मेडियम पावर यानी सक्टी का प्योग होता है वहाँ किया जाता है जैसे AC और DC मोटर को चलाने के लिए AC और DC मोटर को drive करने के लिए UPS सिस्टम बिजली की अपूरती रिले इस समय आपका इन सब को trigger करने के लिए IGBT का अपयोग किया जाता है IGBT, BJT Converter की तुलना में छोटे और सस्टे होते है जो IGBT होता है वो BJT Converter यानी BJT Component के तुलना में छोटे और सस्टे होते है कौन? IGBT सस्टे होते किस से? BJT से सस्टे होते है IGBT और छोटे भी होते है इसका उपयोग आपका UPS सिस्टम पावर सप्लाई में AC और DC मोटर में उसको drive यानी उसे स्टार्ट करने के लिए IGBT का जोटी आ जाता है जो कहने का मतलब है Get Turn Off Thyristor क्या? Get Turn Off Thyristor Get को Turn रखेगा Turn Off मतलब Get को Band रखेगा GTO में क्या होता है? Get Terminal हमेशा Off रहता है यहाँ Power Electronics में Thyristor को Ideal Switch का परियोग किया जाता है Thyristor को Ideal Switch की तरह परियोग किया जाता है लेकिन इसे On करने के बाद Off करने के लिए Commutator क्या हो सकता होती है जो GTO होता है इसे हम एक Ideal Switch की तरह उप्योग करते है लेकिन On करने के बाद Off करने के लिए Commutator क्या हो सकता होती है किसकी? Commutator क्या हो सकता होती है IGBT को Off करने के लिए जब एक वार यह On हो जागा तो इसे Off करने के लिए Commutator क्या हो सकता होती है इसके बाद है जो costly और defective होता है इसलिए जो GTO होता है costly और effective हो जाता है और इस thyristor के अस्थान पर GTO का उपियो किया जाता है जो आपका thyristor होता है एक ideal switch होता है लेकिन जो thyristor होता है उसे on करने के बाद और आफ करने के लिए कोम्यूटेटर क्या वासकता होती है जो की कॉस्ली और डिफ्यक्टिव हो जाता है इसलिए ठाइरिस्टर के स्थान पर हम जी टीयो का उपयोग करते हैं जीतियो का यूज किया जाता है उप्योग किया जाता है क्योंकि थाइरीस्टर बहुत ही महागी और डिफेक्टिम क्याने कदो भी कंजम संप करते लिले इसलिए वह अबहुत हम जीतियो गेट तर्न औ dumb तारिस्टर का उप्योग करते हैं अज के लिए इतना ही जो कि आज हमारा Power Electronics जो आपका chapter है वो खटम हो चुका है तो अब हम मिलते है किसी next वीडियो में और जो Power Electronics है जो Power Electronics में जितने भी devices पर है वो सभी important है इजाम की भीव से और जितने भी यह इसमें one-liner question बनता है सभी आपको PSU में जितने भी डिया दियो बार्क इसरो इस समय पूछा जाता है अल्पी technician इस समय भी आपका question आता है Power Electronics से one-liner question था जो की बहुती important है तो यह आपका Power Electronics आज खतम हुआ तो मिलते हैं फिर कभी next वीडियो में उससे पहले अगर आपको वीडियो अच्छी लगिया कमेंट कीजिए वीडियो को like कीजिए दोस्तों को साथ share कीजिए ठाकि उन्हें भी अधिक से अधिक मदद मिल सके इस जह हिंडु